Hello learners, welcome to channel. तो इस वीडियो में फटाफट रिवाइज करेंगे यूनिट फाइव से टॉपिक Retail Location क्या होता है, टाइप ऑफ Retail Location क्या है, CBD, SBD, NBD क्या होता है और कौन से फैक्टर हैं कि जब आप retail की लोकेशन को चूज़ करते हैं तो उनको आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि Retail Location होता क्या है। तो देखिए लोकेशन, लोकेशन मीन्स स्पेस, जगह, यानी कि कहाँ पे आप जो है अपनी retail शॉप को ओपन करना चाह रहे हैं वही Retail Location कहता है। तो Retail Location क्या हो जाएगा, a store is a place यानी वर्चुअल और real where the buyers comes to buy goods and services. तो स्टोर क्या हो गया, यानी स्टोर यानी कि Retail Location क्या हो गया कि एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ पे बायर्स आते हैं और वो गुड्स और सर्विसेज को परचेज करते हैं। अब वो वर्चुअल भी हो सकता है, रियल। वर्चुअल मीन्स इमेजरी यानी कि ऑनलाइन, ऑनलाइन को क्या कहते हैं वर्चुअल, और रियल मतलब कि फिजिकली एग्जिस्ट करता है जहाँ पे आप पर्सनली चल के गाड़ी से जाते हैं और वहाँ पे सामान लेके चले आते हैं। लेकिन ऑनलाइन में यानी कि वर्चुअल में क्या होता है कि आप घर बैठे ही ऑनलाइन मोबाइल ऑन किया और आपने वेबसाइट पर गए और परचेज कर लिया, तो वो भी स्टोर ही एक तरीके से, वो क्या है, वो ऑनलाइन स्टोर है और ये क्या है, रियल स्टोर कहलाता है। तो स्टोर यानी कि retail का लोकेशन, यानी कि कहाँ पे वो स्टोर ओपन है, तो वही क्या होता है Retail Location कहता है। A space for the selling of goods to consumer. तो Retail Location का एक स्पेस होता है जहाँ पे आप गुड्स को सेल करते हो, किसको, कंज्यूमर्स को करते हो। Location means being at right place at the right time. तो स्टोर लोकेशन का, Retail Location का मतलब क्या हुआ कि आपको राइट टाइम पे राइट जगह पे रहना है। आप सपोज करिए कि जैसे कि क्या होता है, नॉर्मली आप देखा होगा कि हाईवे पे बहुत सारे शॉप्स ओपन रहते हैं, बोलते होंगे आप अकेले दुकान खोल के बैठे हैं, यहाँ पे कौन आता होगा, लेकिन एक्चुअली में हाईवे पे क्या होता है, नॉर्मली एक्सीडेंट्स होते रहते हैं। तो उस केस में आपको वहाँ पे अगर हॉस्पिटल आपने ओपन कर लिया, फिर आपने कोई मेडिकल स्टोर ओपन किया, तो वहाँ पे जो है वो राइट प्लेस हो गया राइट टाइम पे। अब जो जब भी जरूरत पड़े वहाँ पे आपको सामान मिल जाए तो Retail Location अच्छा होता है। आप देखिए घर में क्या होता है कि आए दिन कभी नमक खत्म हो रहा है, कभी चीनी खत्म हो रहा है, कभी कोई भी खाने वाला आइटम खत्म हो रहा है, तो घर के बगल ही आपके क्या है शॉप ओपन हुआ है, कन्वीनियंस स्टोर, वो शॉप ओपन हुआ है, तो आप गए वहाँ से लेके चले आए। तो राइट टाइम पे राइट प्लेस पे अगर आप एग्जिस्ट कर रहे हो तो आपकी शॉप जो है वो चलेगी, यानी कि लोग आपके यहाँ से खरीद देंगे। लेकिन आपने कहीं दूर दराज में एकदम खोल रखा है जहाँ पे कोई आता ही नहीं है, कोई जाता ही नहीं है, वहाँ पे खोल रखा है अपनी शॉप को, तो कौन आएगा सामान खरीदने, कोई नहीं आएगा। तो Retail Location बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि कहाँ पे आपकी शॉप ओपन है। Helps in gaining competitive advantage. तो आपका अगर लोकेशन सही है, यानी कि आप सही तरीके से आपके पास कस्टमर का आना जाना हो रहा है, तो फिर आप जो है कम्पिटिटिव एडवांटेज पा सकते हैं अपने कंपिटिटर से, यानी कि दूसरे रिटेलर से। तो ये Retail Location कहलाता है, ठीक है, कि आप कौन सी जगह पे आपने अपना स्टोर ओपन करके रखा हुआ है, तो दैट इज़ Retail Location. और ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी रिटेलिंग बिजनेस में, क्योंकि आपकी पोजीशन पे, यानी आप कहाँ पे एग्जिस्ट करते हो, कहाँ पे आपका स्टोर है, उस पर बहुत मैटर करता है। आप देखिए कभी आप बाइक से जा रहे हो, फिर कहीं पे भी मार्केट लगा होता है, तो जो फ्रूट वाला फ्रूट लाइन से फल बेचने वाले लगे होते हैं, तो जो फ्रूट जो है पहले लगा होता है कि पहले दो तीन दुकानें होती है, तो आप क्या आते हैं बाइक से जाए तो शुरू की दुकान पे रुक जाते हैं। अब जो बीच में बैठा है दुकान खोल के सब्जी वाला है फिर फ्रूट वाला, तो वहाँ पे नॉर्मली लोग, लोग नहीं जाते हैं, जो बहुत बार्गेन करते होंगे वहाँ जाते हो। नहीं तो लोग क्या कहते हैं कि शुरुआत में बाइक रोकी, गाड़ी रोकी और सामान खरीदा, फ्रूट खरीद लिया, वेजिटेबल खरीद लिया और चल गए। तो ये लोकेशन मैटर करता है कि आपने अपना शॉप कहाँ ओपन किया हुआ है। पहले ओपन है तो लोग पहले आपको अप्रोच करेंगे, बीच में है तो लोग नॉर्मली आपको जो है अप्रोच करेंगे, या फिर लास्ट में जो ओपन करेगा उनको भी लोग अप्रोच कर लेते हैं, तो लोकेशन बहुत ही मैटर करता है।
नेक्स्ट है Retail Location के बाद कि टाइप ऑफ Retail Location. अब Retail Location टाइप कितने होते हैं, कितने टाइप्स के Retail Location होते हैं। तो पहला है आपका, आप जैसे कि फिगर में देख रहे हैं, फ्री स्टैंडिंग साइट यानी आइसोलेटेड स्टोर, एक अलग ही आपने जाके खोल रखा है, यानी कि लाइन से दस लोगों ने फ्रूट की दुकान खोल रखी है तो आपने उनसे आधा किलोमीटर दूर जाके अलग से अपना जो है अपना दुकान खोल के बैठे गए हैं, तो वो क्या कहलाता है, आइसोलेटेड यानी अलग। फ्री स्टैंडिंग यानी कि जो है जैसे सिटीज़ में बहुत सारे शॉप ओपन है, तो आप जो है सिटी जैसे सिटी खत्म होती है बाहर हाईवे पर जाके आपने कहीं पर अपना शॉप ओपन खोल लिया, आपने ढाबा ओपन कर लिया है, या फिर आपने वहाँ पे होटल या हॉस्पिटल खोल लिया है, तो उस टाइप के शॉप को Retail Location को क्या कहते हैं, फ्री स्टैंडिंग साइट यानी आइसोलेटेड स्टोर्स, यानी कि भीड़ भड़के से एकदम दूर, वो फ्री स्टैंडिंग साइट कहलाता है। Opening retail shops where no other retailer is the in the immediate vicinity, यानी कि नेबरहुड। विकिनिटी का मतलब क्या हो गया, नेबरहुड, यानी कि आसपास कोई और रिटेलर्स नहीं होता है। तो जब आप ऐसी जगह पे शॉप ओपन करते हैं तो उसको कहते हैं फ्री स्टैंडिंग साइट या फिर isolated Store. नेक्स्ट है आपका, ये नॉर्मली कहाँ ओपन होते हैं, हाईवे पे होते हैं या फिर स्ट्रीट यानी गलियों में खुलते हैं, तो वो ऑन हाईवे और स्ट्रीट। नेक्स्ट जो टाइप ऑफ Retail Location है वो है आपका सिटी और टाउन लोकेशन, जिसको हम अनप्लान्ड बिजनेस डिस्ट्रिक्ट कहते हैं, यानी कि सिटी के अंदर जो है आप अपनी शॉप को ओपन करते हो। ये तो हो गया सिटी के बाहर, जो आइसोलेटेड था, फ्री स्टैंडिंग था, वो क्या था, वो सिटी के बाहर था, आपने सिटी से एकदम दूर बाहर जाके खोल लिया दुकान, हाईवे पे कहीं पे खोल लिया, फिर किसी स्ट्रीट की कोई गलियों में खोल लिया है, तो वो सिटी जो है उसको हम कहते हैं फ्री स्टैंडिंग या फिर आइसोलेटेड कहते हैं। वहीं पर सिटी और टाउन लोकेशन है, सिटी के अंदर आप जो अपनी दुकान को खोल रहे हो, इसको हम अनप्लान्ड बिजनेस डिस्ट्रिक्ट भी कहते हैं। तो तीन टाइप के होते हैं, एक होता है सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट यानी CBD, जो कि होता है सेंटर ऑफ द सिटी, यानी कि जहां पे सबसे ज़्यादा भीड़ भाड़ होती है। जैसे अमीनाबाद, लखनऊ में क्या है, अमीनाबाद सेंट्रल है, सिटी के सेंटर में है और वहां पे देखिए खूब भीड़ होती है, तो वहां पे अगर आपने अपनी दुकान खोल ली तो आपका लोकेशन क्या हो जाएगा, सिटी और टाउन लोकेशन, जिसको हम सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट भी कहते हैं। वहीं पे जैसे हजरतगंज हो गया, वो भी क्या है, सिटी के टाउन, जो आपका सिटी है लखनऊ सिटी है उसके बीचों बीच जो है, तो वो सेंटर ऑफ द सिटी में होता है, तो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट, वहाँ पे आप शॉप शॉप ओपन करते हो तो वो सिटी और टाउन लोकेशन कहलाता है। वहीं पर सेकेंडरी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट यानी कि जो मेन सिटी होता है उससे थोड़ा सा हट के किसी चौराहे पे आपने दुकान खोल ली, at intersection of two boundaries, चौराहा जो आप कहते हो कि किसी आप जैसे अमीनाबाद है, अमीनाबाद मार्केट से थोड़ा सा हट के उससे पहले या किसी दूसरे मोड़ पे या किसी तीसरे मोड़ पे आपने दुकान खोल ली, तो उस टाइप के हम लोकेशन को क्या कहते हैं, सेकेंडरी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। और वहीं पे जब आप जो है घर के यानी कि कॉलोनी कॉलोनीज में खोल लेते हो, ठीक है, जैसे वृंदावन कॉलोनी हो गया आपका, जो है जानकीपुरम एक्सटेंशन कॉलोनी हो गया, ठीक है, अलग अलग कॉलोनीज हैं, बहुत सारे रेजिडेंशियल एरिया हैं, तो उस रेजिडेंशियल एरिया में जब जो है आप अपना जो है दुकान खोलते हो तो उसको क्या कहते हैं, नेबरहुड बिजनेस डिस्ट्रिक्ट, यानी कि घर के बगल ही आपका खुला हुआ है। जैसे स्पा हो गया, ड्रग स्टोर हो गया, जनरल स्टोर हो गया, तो ये क्या है, गली मोहल्ले में खुले होते हैं, रेजिडेंशियल एरिया जहाँ होता है वहाँ पे ओपन होता है, तो उसको हम नेबरहुड बिजनेस डिस्ट्रिक्ट कहते हैं। तो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो कि मेन सिटी के अंदर कहीं भी भीड़ भाड़ इलाके वाले में होता है, और सेकेंडरी बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो कि बड़े बड़े चौराहों पर होता है, और नेबरहुड बिजनेस डिस्ट्रिक्ट जो कि आपके घर के बगल ही मिल जाता है। तो ये कहलाता है, ये सिटी और टाउन लोकेशन के बेसिस पे होता है। और वहीं पे एक होता है स्ट्रिप यानी कि स्ट्रिंग शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट। ये क्या होता है कि यहाँ पे स्टोर्स जो है नंबर ऑफ स्टोर्स जो है खुले होते हैं और दूर से ही आपको रोड पे चल रहे हो तो दूर से ही आपको दिख जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखिए क्या है कि चार पाँच दुकानें एक साथ लाइन में खुली हैं, तो ये स्ट्रिंग हो गया। स्ट्रिंग यानी कि एक साथ लाइन में खुली खुली हुई है, लॉन्ग स्ट्रिप। तो आप जैसे ही मार्केट में घुसेंगे, बाजार से रोड पे जा रहे हो, तो आपको दूर से दिख जाएगा अच्छा नंबर से लाइन ऑफ जो है शॉप्स ओपन कर रखी हैं, तो उसको कहते हैं स्ट्रिंग या स्ट्रिप शॉपिंग डिस्ट्रिक्ट भी कहते हैं। तो ये हो गया सिटी के अंदर खुले होते हैं। अब दूसरा तो टाइप है वो है प्लांट शॉपिंग सेंटर। जैसा कि आप देख रहे हैं शॉपिंग मॉल्स, ये क्या होते हैं, प्लान्ड होते हैं। एयरपोर्ट पे जो मॉल्स होते हैं, एयरपोर्ट पे जो शॉप्स होते हैं, वो भी क्या होते हैं, प्लान्ड, यानी कि आपने पूरी प्लानिंग के साथ उस शॉप को ओपन किया है, लोकेशन को चूज़ किया है। मॉल्स हो गए, आपको सिटी में आपको पता है कि यहाँ भीड़ भाड़ इलाका है, यहाँ पे जो है लोग अप्रोच कर सकते हैं, वहाँ पे आपने प्लान करके तीन चार फ्लोर का जो है आपने शॉपिंग मॉल ओपन कर दिया है। एयरपोर्ट पे लोग आते जाते रहते हैं, आपने वहाँ पे शॉप ओपन कर ली। रेलवे स्टेशन पे आपने शॉप ओपन कर ली, तो वो क्या होता है, planned shopping centre. Shopping mall हो गया, स्पेशलिटी सेंटर्स हो गए, एयरपोर्ट मॉल हो गया, तो ये सब क्या है प्लांट। तो एक हो गया फ्री स्टैंडिंग, यानी कि एकदम भीड़ भाड़ इलाके से दूर बाहर किसी हाईवे पे किसी स्ट्रीट में खोल लिया। दूसरा हो गया सिटी और टाउन के बीच में, यानी कि एक तो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट हो गया, या सेकेंडरी यानी चौराहे पे, मेन मेन चौराहे पे होता है, या फिर मेन जो है एरिया हो गया, या फिर आप नेबरहुड यानी कि गली मोहल्ले में खोलिया, फिर स्ट्रिप यानी कि स्ट्रॉन्ग लंबी लाइन लगातार बहुत सारी दुकानें एक साथ खुली हुई हैं, तो वो स्ट्रिप कहलाता है। या फिर आपका प्लांट शॉपिंग सेंटर हो गया, जहाँ पे आप शॉपिंग मॉल, स्पेशलिटी स्टोर या एयरपोर्ट मॉल होता है, वो सब प्लान्ड होते हैं, प्लांट शॉपिंग सेंटर कहलाते हैं। लोकेशन क्या होती है उनकी, प्लान होती है। स्टोर विद इन स्टोर, आपने कई जगह देखा होगा कि स्टोर के अंदर भी स्टोर होता है। जैसे कि किसी बड़े बिग बाजार में चले तो बिग बाजार में कहीं आप देखते होंगे कि वहाँ पे एक अलग से कोई स्टोर लगा के बैठा हुआ कि कॉफ़ी बना के आपको चेक करा रहा है, या फिर कोई नया सैंपल आपको डिस्ट्रीब्यूट करता है, तो स्टोर के अंदर भी स्टोर ओपन होता है, तो उसको कहते हैं प्लांट शॉपिंग सेंटर। अब नेक्स्ट है आपका factor affecting selection of retail location, यानी कि कौन-कौन से फैक्टर हैं जो कि जब हम retail location चूज़ करते हैं तो उनका ध्यान रखना चाहिए कि आपको अपनी दुकान कहाँ खोलनी है, वो इन सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो सबसे पहले आप जैसा कि फिगर में देख रहे होंगे क्या है, Pedestrian ट्रैफिक, यानी कि वहाँ पे पैदल कितने लोग चल के आ रहे हैं जा रहे हैं। Pedestrian traffic, people coming and going on foot, foot traffic कहा जाता है। तो जितने ज़्यादा लोग वहाँ पे आके चल के आ रहे होंगे जा रहे होंगे, उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि आपका प्रोडक्ट वहाँ पे बिकेगा। तो Retail Location नॉर्मली क्या जाता है, बेटर माना जाता है। भाई जाहिर सी बात है, ज़्यादा लोग वहाँ पे चल के आ रहे हैं जा रहे हैं तो रुक के आपके यहाँ पे सामान खरीद सकते हैं। तो Pedestrian ट्रैफिक कितना है, अच्छा है, ज़्यादा होना चाहिए, तो फिर आपका जो है चांसेस वहाँ पे ज़्यादा है। वहीं पर आप देख सकते हैं ये क्या है, गाड़ियों की संख्या। तो यहाँ इसको कहते हैं Vehicular ट्रैफिक। क्या कहते हैं, vehicular traffic, the aggregation of vehicles coming and going in a particular locality, यानी कि आपके पास उस लोकेशन में जहाँ पे भी आप शॉप ओपन करना चाहते हो वहाँ पे किस टाइप की गाड़ियाँ आ रही हैं, वीआईपीज गाड़ी आती हैं, गवर्नमेंट वाली गाड़ी आती है, प्राइवेट एम्प्लॉयज़ की गाड़ी आ रही है, टू व्हीलर्स आ रही है, फोर व्हीलर्स आ रही है, या फिर ट्रक आ रहे हैं, तो किस टाइप की गाड़ियाँ आपको आ रही है वहाँ पे उस लोकेशन पे, तो वो आपको ध्यान रखना है। तो इसको कहते हैं व्हीकल ट्रैफिक। तो Vehicular ट्रैफिक, इसका भी आपको ध्यान रखना है जहाँ पे भी आप लोकेशन चूज कर रहे हैं। उसके बाद जो तीसरा इंपॉर्टेंट है फैक्टर जो कि आप ध्यान रखना है, पार्किंग फैसिलिटीज़। कहीं पे भी आज के टाइम पे क्या हो गया, हर जगह पॉपुलेशन इतनी है कि आपको भीड़ भड़क्का गाड़ी खड़ी करने की जगह ही नहीं मिलती है। तो गाड़ी ना खड़ी कर पाने के चक्कर में कई लोग होते हैं कि दुकान पर नहीं जाके किसी दूसरी दुकान पर चले जाते हैं। तो आपके लोकेशन पर जहाँ पर भी आप अपना शॉप ओपन करना चाहते हो, retail शॉप ओपन करना चाहते हो, वहाँ पे पार्किंग की फैसिलिटीज़ भी ध्यान रखनी चाहिए कि आपके पास पार्किंग फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, तो फिर आपको जो है वहाँ पे लोकेशन सही रहेगा।
स्पेस टू पार्क व्हीकल। फिर नेक्स्ट जो फैक्टर है आपका वो है ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि कई लोग होता है कि जिनके पास कार नहीं है, अब वो क्या कहते हैं ऑटो, टेंपो या बस से आते हैं आपके पास। तो जहाँ पे भी आपने अपना बिजनेस ओपन कर रखा है, retail शॉप ओपन करके रखा है, वहाँ पे जो है ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी भी होनी चाहिए। Easy transportation facility to reach at store who do not have cars, यानी कि जिनके पास खुद का पर्सनल व्हीकल नहीं है उनके लिए जो है ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी होनी चाहिए ताकि वो आपके लोकेशन पर पहुँच सके। तो उसको कहते हैं transportation facility. Availability of buses, taxis, train and other transportation method. तो अदर्स, और इसके अलावा ये तो इंपॉर्टेंट फैक्टर हो गया कि Pedestrian ट्रैफिक कितना है, Vehicular ट्रैफिक कितना है, ट्रांसपोर्टेशन, पार्किंग फैसिलिटी है कि नहीं है। उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे कि टाइप ऑफ गुड्स, आप किस टाइप का सामान बेच रहे हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि लोकेशन क्या होनी चाहिए। अब सपोज करें कि आप जो है नॉनवेज कोई भी प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं तो नॉर्मली आप प्रीफर कौन सा एरिया करेंगे जहाँ पे लोग नॉनवेज खाते हैं। अब ऐसा प्रीफर एरिया नहीं करेंगे जहाँ पे लोग नॉनवेज नहीं खाते हैं। तो ये भी डिपेंड करता है कि आप किस टाइप का आइटम सेल कर रहे हैं। पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक्स, यहाँ के लोगों की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ज़्यादा हायर इनकम ग्रुप के लोग हैं, लोअर इनकम ग्रुप के लोग हैं, या फिर मिडिल इनकम ग्रुप के। अब लोअर इनकम ग्रुप के लोग हैं, वहाँ पे आप जो है ब्रांडेड कोई शॉप ओपन कर देगा तो कौन खरीदेगा, कोई नहीं खरीदेगा, तो इस पर भी डिपेंड करता है। एक्सेसिबिलिटी, विजिबिलिटी एंड ट्रैफिक, जैसा कि आपको बताया कि कितनी आसानी से आपके शॉप पे पहुंचा जा सकता है, शॉप आपका विजिबल है कि नहीं है, पता नहीं आप किसी चौथे फ्लोर पे खोल दिया है, फिर किसी अंदर गोले कूचे में खोल दी, गली कूचे में खोल दिया है तो कोई दिख ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है किसी को कि आपका भी शॉप है, तो इससे भी दिक्कत हो जाती है। तो आपको ये भी देखना है। और ट्रैफिक, यहाँ पे ट्रैफिक कितना है, Pedestrian हो गया या फिर आपका Vehicular ट्रैफिक हो गया, उसको आपको ध्यान रखना है। कंपटीशन एंड नेबर्स, यानी कि जहाँ पे आप ओपन कर रहे हो क्या ऑलरेडी उस मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारे सेम टाइप के शॉप हैं, तो वहाँ पे कंपटीशन ज़्यादा होगा, तो या तो आपकी क्वालिटी होनी चाहिए या फिर आप वहाँ से स्विच कर जाइए। नेबर्स, आसपास के लोग कैसे हैं, ये भी आपको देखना है। लोकेशन कॉस्ट, उस लोकेशन पे अपना retail शॉप ओपन करने के लिए आपको कॉस्ट कितनी पड़ सकती है, ये भी फैक्टर इंपॉर्टेंट है retail location को चूज़ करने में। और पर्सनल फैक्टर यानी कि आपकी क्षमता कितनी है, जो retail शॉप ओपन कर रहा है उसके कुछ फैक्टर्स होते हैं कि भाई वहाँ हम नहीं जाएंगे उस एरिया में, या फिर हमारी कॉस्ट हम उसको झेल नहीं पाएंगे, बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा, या फिर मेरे घर से बहुत दूर पड़ेगा। तो कई सारे फैक्टर्स होते हैं जो पर्सनल फैक्टर्स भी होते हैं। तो retail location जब चूज़ करता है कोई रिटेलर तो ये सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखता है कि Pedestrian ट्रैफिक कैसा है, Vehicular ट्रैफिक क्या है, पार्किंग फैसिलिटी है कि नहीं है, ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी है कि नहीं है, उसके अलावा किस टाइप का सामान वो सेल कर रहा है, पॉपुलेशन यानी कि वहाँ के लोग कंज्यूमर्स की इनकम कैसी है, या यंग एज के हैं, ओल्ड एज के हैं, बच्चे हैं, स्कूल जाने वाले हैं, कॉलेज जाने वाले हैं, एक्सेसिबिलिटी कितनी है, विजिबिलिटी है कि नहीं है आपके शॉप की, कंपटीशन कितना है उस एरिया में, लोकेशन कॉस्ट कितनी पड़ सकती है, और पर्सनल फैक्टर्स जो आपका पर्सनली होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं। तो इस वीडियो हमने देखा कि retail location क्या है, retail location के टाइप्स कितने हैं, फ्री स्टैंडिंग, आइसोलेटेड यानी सिटी टाउन स्टोर, और फिर आपका जो है प्लान्ड स्टोर होता है। फिर उसके बाद कौन कौन से फैक्टर हैं जो कि आपको retail location को चूज करते वक्त ध्यान में रखना चाहिए। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.